सब्सक्राइब टू माई चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन फॉर दे लेडिस्ट वीडियो अपडेट हेलो फ्रेंड्स ये समरी है किलास 11 की इस समरी का नाम है आपट अपर्ट अग्राफ जो की हॉन्ट विल बुक से ली गई है इस समरी के ओथर है सिर्ली टॉलसन इस पॉयम की इस्टाइटिंग में हमारे ओथर एक फोटो के तरफ देख रहे होते हैं वो फोटो में देखते हैं उनकी मदर और उनकी दो कजन एक बेटी और एक डोली थी और ये पोटो तब खीची गई थी जब उनकी मुदर बार साल की थी और वो अपनी कजन के साथ बोर्टिंग करने गई थी ये पोटो तब कीची गई थी जब उनकी मुदर दोनों के बीच में खड़ी थी और दोनों का हाथ पकड़ रखा था उनकी मदर उन सम्मे सबसे बड़ी थी और वो तीनों इसमाइल कर रहे थे और मापे हवा चलनी थी जिनके कारण उनके बाल उड़के उनके मूँ पर आ रहे थे इसके बाद उनके ओथर बताते कि उनके मदर का बहुत प्याड़ा चहरा था और ये फोल्टो तब खीच गया था जब ओथर पैदा भी नहीं गुआ था इसके बाद ओथर बताते कि उनकी मदर का चहरा पहले से बदल गया था लेकिन वो सिन अभी तक वैसा ही था और साथ ही ओथर बताते हैं जब उनकी मदर तीस साल के बाद इस फोटो को देखती है तो उन फोटो को देखके उनकी मदर बहुत हसती है और उनकी मदर बेटी और टोली की सर्ट में कमेंट भी करती है ओथर हमें बताते कि उनकी बिताई हुई चुटिया तिती ओथर बताते कि उनकी मदर की वो इसमाइल उनकी पास्ट बन चुकी और वो दोलों बहुत उदासे और बाद में ओथर हमें बताते कि उनकी मदर की तैत बाड़ साल पहले ही वो चुकी है इसलिए ओथर बहुती सांत और अकिले जिन्दगी जीते हैं और ये बताते हुए ये गानी का एंड होता है और साथ ही इस poem के कुछ important questions है जिसे आप नीचे description में देख सकते हो और इस वीडियो को शेयर करना ना बूलिए और लाइक करके कमेंट करके बताईए कि आपको कौन सी story की आपने poem सुननी है Thank you